दोस्तों क्या कभी आपने ये जानने की कोशिश की कि दुनिया में करोडों लोग होने के बावजूद भी किसी का चहरा एक जैसा क्यों नहीं है क्यों हर किसी की सकल अलग-अलग है तो इसका सीधा जवाब है जीन्स जिनकी वजह से सभी की सकल अलग-अलग होती है लेकिन आज मैं आपको बताने वाला हूँ तो मैं हूँ आपका दोस्त दक्च और आप देख रहे हैं Amazing Top 5 Malvenin दोस्तो Malvenin एक Gambian Model है ये अपनी सरीर की वज़ा से Instagram पर काफी मसूर है इनके Instagram अकाउंट पर इन्हें अभी 4 लाग से ज़्यादा लोग फॉलो कर रहे हैं और इनकी यूनिक फोटोस की तारीव भी कर रहे हैं इनके यूनिक लुक की वज़ा से लोग इन्हें पसंद करते हैं Malvenin की आखे बड़ी और चमकदार हैं जो इनकी बड़ी को और भी ज़्यादा अट्रेक्टिव बनाती है कई लोगों का मानना है कि Malvenin की फोटोस फोटोस आप का कमाल है लेकिन सच क्या है वो Malvenin के अलावा कोई नहीं जानता मोली बैर मोली का जिनम 1997 को पैंसलवेनिया में हुआ था सुरवाती दिनों से ही मोली काफी कमजोर थी और जब वो उम्र के साथ लंबी होती गई तो काफी अजीब दिखने लगी जिस वजह से लोग इने चिड़ाने लगे लेकिन मोली ने इन से भी चीजों से हार नहीं मानी और 2014 में अपना मॉडलिंग करियर शुरू किया और अब तक ये कई फैसंसों में हिसा ले चुकी है जिस वजह से इनका चेहरा कई मैगजीन के कवर पेच पर भी आ चुका है और यही वजह है कि आम मोली पूरी दुनिया में मशुहूर है सुनैना सुनैना के यूनिक लुक की वजह से इनकी प्रेशन सा पूरी दुनिया में की जा रही है इनके लुक की वजह से लोग इनकी तुनला अफतार मूवी की नेवी वूमेन से करने लगे है इनके यूनिक फीचर में सबसे पहले इनकी नाग है जो कापी चौड़ी है जिस वजह से ये सबसे अलग और यूनीक दिखाई देती हैं आज सुनेना को कई मौर्डिंग एजन्सी हायर करना चाती हैं और ऐसा कहा जाता है कि लंदन की सड़कों पर घुमते हुए इन्हें एक मौर्डल एजन्सी ने हायर कर लिया था और बाद में इन्हें लंदन फैसन वीक में रैंप वॉक के लिए इनवाइट भी किया था माईवा जियाना मार्सल जियाना मार्सल भी अपने यूनिक लुक की वजह से ही मौर्डिंग इंडस्ट्री में मसुहूर है इनके चहरे पर हाइपर पिग्मेंटेशन बिमारी की वजह से निसान बन गए थे जो इन्हें बचपन में हुई थे जिस वजह से इन्हें खुद को समानने में थोड़ा समय लगा लेकिन उन्होंने कभी भी अपने चहरे पर बने निशानों को छुपाने की कोशिश नहीं की क्योंकि उनका मानना था कि मौडल बनने के लिए फ्लोलेस इसकीन होना ज़रूरी नहीं है और इसी भरोशे ने इन्हें मौडलिंग में जग्या बनाने का मौका दिया इन्हें New York Fashion Week में सबसे पहले नोटिस किया गया था जिसके बाद इन्होंने कई मौडलिंग एजेंसिस के साथ काम किया और बहुत नाम कमाया दोस्तो इस लिश्ट में बाकी लोगों की तरह इस टीवन ने भी कभी मौडलिंग करने की नहीं सोची थी और बचपन में इन्हें इनके अलग रंग रूप की वजह से लोग चिड़ाया करते थे इसके अलावा इनकी आँकों की रोशनी भी कम जोड़ थी लेकिन उस दिन इनकी किस्मत बदल गई जब एक फोटोग्राफर की नजर इन पर पड़ी और स्टीवन का यूनिक लुक देखकर उस फोटोग्राफर के होश उड़ गए उसने उसी समय स्टीवन की कुछ फोटो ली और बाद में ये फोटो एक मैगजीन में पबलिश कर दी और ये उनके करियर की सुरवात थी और 2011 में ये गिवेंची फैसन हाउस मैगजीन का चहरा बने और 2016 में रिलीज हुई मूवी एक्सपोजड में भी दिखाई दिये आज ये सोसल प्रोजेक्ट और कुछ फैसन प्रोजेक्ट पर काम कर रही है दोस्तो इन सभी लोगों के बारे में जानने के बाद हमें एक ही भास समझाती है कि कभी भी अपनी जिन्दगी में गिवप मत कीजिए और काम करते रहिए लोग क्या कहेंगे ये कभी मत सोचिए क्योंकि लोगों की सोच कर कई बार हम अपने आपको डिमोटिवेट कर लेते हैं और काम करने से पहले ही हार मान जाते हैं तो डटे रहिए और अपना काम करते रहिए अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजे और चैनल को सब्सक्राइब कीजे ऐसी ही और वीडियोस पाने के लिए वीडियो में आकर तक बने रहने के लिए आप चबी का धन्यवाद